हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे advance engineering mathematics 10 edition exercise 1.5 और हम सॉल्व करेंगे question number 3 to question number 7। इसमें मेन हमारा टॉपिक जो है वो बर्नौली इक्वेशन है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसमें उसके रिलेटेड क्वेश्चन नहीं दिए हुए, लेकिन आपके एक्सरसाइज के एग्जांपल में आप देख सकते हैं, या आप देख सकते हैं जिसमें बर्नौली इक्वेशन, हमें मेन टॉपिक हमें ये सीखना है बर्नौली इक्वेशन को किस तरह सॉल्व करना है, लेकिन इस एक्सरसाइज में इसके रिलेटेड क्वेश्चन नहीं है, लेकिन आपको नेक्स्ट वीडियो में एग्जाम्पल की मदद से बर्नौली इक्वेशन सॉल्व करना भी सीखेंगे with the help of example. तो चलिए हम क्वेश्चन नंबर 3 अब सॉल्व करते हैं। इसमें हमारे पास y bar minus y is equal to 5.2 है। हमारे पास एक होती है general equation y bar plus p of x y is equal to r of x। अब हम इसके साथ कंपेयर करेंगे और वैल्यूज निकालेंगे। हमारे पास p of x y की वैल्यू है, ये हमारे पास है p of x y, ये हमारे p of x हमारे पास वैल्यू है इसकी है, ये हमारे पास माइनस वन है और r f x, r of x की हमारे पास वैल्यू है five is equal to five point two है। तो ये हमारे पास वैल्यूज आ गई हैं। अब हमारे पास इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए फार्मूला होता है y of x is equal to e की power minus h into integration of e की power h r x d x plus c। ये हमारे पास फार्मूला होता है। अब इसमें हम सबसे पहले h की वैल्यू फाइंड करेंगे। H का हमारे पास फार्मूला होता है h is equal to integration of p of x d x। हमारे पास p of x क्या है, वो हमारे पास है minus one, minus one d x हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा h की वैल्यू आ जाएगी माइनस एक्स। तो ये हम पुट कर देंगे फार्मूला में, y of x is equal to e की पावर माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा x into integration of e की power minus x, r of x की हमारे पास वैल्यू है 5.2, ये भी हम पुट कर देते हैं डी एक्स प्लस सी। अब हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे आ जाएगा e की पावर x और यहाँ पे साथ में आ जाएगा माइनस ई की पावर माइनस एक्स और 5.2 तो बाहर आ जाएगा, ऐसे ही कांस्टेंट है, 5.2 साथ आ जाएगा और प्लस हमारे पास साथ आ जाएगा c। अब यहाँ पे आ जाएगा ये जो है यहाँ पे बन जाएगा e की पावर, ये आपस में दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ये माइनस एक्स है और ये e की पावर प्लस एक्स है, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस फाइव पॉइंट टू प्लस ये इसके साथ जब मल्टीप्लाई होगा सी ई की पावर एक्स, तो हम लिख सकते हैं y of x is equal to c e की power x minus five point two. तो ये हमारा आंसर आ गया है। अब हम क्वेश्चन नंबर 4 सॉल्व करते हैं। y bar is equal to two y minus four x, ये हमारे पास होती है स्टैंडर्ड फॉर्म में जो है जनरल इक्वेशन होती है। सबसे पहले हम इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में ला, लाते हैं। y bar minus two y is equal to minus four x.
अब हम इसे कंपेयर कर लेते हैं। ये हमारे पास होती है जनरल जो है फॉर्म, तो इसके साथ हमारे पास आ जाएगा पी ऑफ एक्स जो है वो माइनस टू है और आर ऑफ एक्स जो हमारे पास है वो माइनस फोर एक्स है। तो अब हमारे पास फार्मूला होता है y of x is equal to e की power minus h into integration e की power h r of x d x plus c. ये हमारे पास फार्मूला होता है। अब हम सबसे पहले एच की वैल्यू फाइंड करेंगे। एच की वैल्यू यहाँ हम फाइंड कर लेते हैं। तो ये हमारे पास फार्मूला होता है h is equal to integration of p of x d x. तो पी ऑफ एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या है, minus two, minus two d x, तो ये आ जाएगा माइनस टू एक्स। तो अब हम इसे पुट कर देते हैं, y of x is equal to e की power two x into integration e की पावर माइनस टू एक्स और आर एफ एक्स की हमारे पास वैल्यू थी minus four x d x plus c. Y of x is equal to यहाँ से जो है माइनस फोर जो है बाहर आ जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा ई की power two x into minus four integration of x e की power minus two x d x plus c. ये हमारे पास आ गया है। अब हम इसे इक्वेशन वन का नाम दे देते हैं और इसको हम आई कह देते हैं। ये हमारे पास आई है। अब इसमें हम इसे सॉल्व करेंगे, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स करेंगे, तो वो हमारे पास फार्मूला होता है u v d x is equal to u into v d x minus integration d over d x of u integration v d x. ये इंटीग्रेशन बाय पार्ट का हमारे पास फार्मूला होता है। अब हम, हम कहेंगे I is equal to, हमने इसको आई लिया था, हम ये इसको सॉल्व करेंगे एक्स ई की power minus two x d x. अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा, ये देखें यू, ये हमारे पास यू है और ये वी है, क्योंकि लॉगरिथमिक अलजेब्रिक फंक्शन पहले आता है और एक्सपोनेंशियल फंक्शन बाद में आता है, ये रूल के मुताबिक। तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स और इसका आ जाएगा ई की power minus two x d x minus integration. अब ये एक्स का जो है d over d x into x integration, हमारे पास ये है वी ई की power minus two x d x. अब ये आ जाएगा I is equal to x into यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन बाई टू ई की पावर माइनस टू एक्स, साथ में आ जाएगा minus integration minus one by two e की पावर माइनस टू एक्स और डी एक्स आ जाएगा साथ। अब यहाँ पे आ जाएगा minus one over two x e की पावर माइनस टू एक्स, साथ में जब इसे इंटीग्रेट करेंगे ये तो बाहर आ जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा plus one by two into minus one by two e की पावर माइनस टू एक्स। अब हम इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ आ जाएगा minus one over two x e की पावर माइनस टू एक्स और यहाँ पे हो जाएगा प्लस और ये साथ में मल्टीप्लाई होगा फिर माइनस हो जाएगा minus वन बाई फोर ई की पावर माइनस टू एक्स। अब ये हमारे पास आ जाएगा, ये हमारे पास आई की वैल्यू आ गई। अब हम इसे पुट कर देते हैं इक्वेशन वन में, put equation one, equation one में इसे पुट कर देते हैं। तो यहाँ हमारे पास आ जाएगा y of x is equal to e की power two x into minus four. अब यहाँ पे आई हमने किया था तो उसकी वैल्यू पुट कर देते हैं minus one over two x e की power minus two x minus one over four e की पावर माइनस टू एक्स। अब हमारे पास आ जाएगा y into x is equal to e की पावर टू एक्स माइनस, अब हम फोर को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा टू एक्स ई की power minus two x plus यहाँ पे आ जाएगा ई की पावर माइनस टू एक्स और साथ में प्लस सी भी आएगा। अब वाई ऑफ इंटू एक्स आ जाएगा, जब ये अंदर मल्टीप्लाई होगा इसके साथ तो यहाँ पे सिर्फ रह जाएगा टू एक्स, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। और यहाँ पे भी जब ये अंदर मल्टीप्लाई होगा तो ये कैंसिल होके प्लस वन आ जाएगा प्लस सी ई की पावर टू एक्स। तो ये हमारा आंसर आ गया है y into x is equal to one plus two x plus c e की पावर टू एक्स। अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम इसे जनरल फॉर्म के साथ कंपेयर कर लेते हैं। Y bar plus p of x into y is equal to r of x, ये हमारे पास जनरल फॉर्म होती है। इसके साथ हम कंपेयर करेंगे तो पी ऑफ एक्स हमारे पास आ जाता है, ये हमारे पास आ गया के, और जो है are of x जो है हमारे पास आ गया माइनस के एक्स ई की पावर। अब हमारे पास फार्मूला होता है y into x is equal to e की power minus h into integration e की power h r of x d x plus c. इसमें हम h की वैल्यू फाइंड कर देते हैं। h is equal to हमारे पास होता है p of x d x, p of x की हमारे पास वैल्यू है k डी एक्स, तो ये आ जाएगा के ऑफ एक्स। तो ये हम पुट कर देते हैं y into x is equal to e की power minus k x into integration e की पावर के एक्स और आर एफ एक्स की वैल्यू थी हमारे पास इंटू ई की power minus k x d x plus c. तो ये आ जाएगा y into x is equal to e की पावर माइनस के एक्स और ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए तो अंदर रह गया डी एक्स प्लस सी। अब यहाँ पे आ जाएगा y इंटू एक्स, यहाँ पे भी डी एक्स आएगा साथ, इज इक्वल टू ई की पावर माइनस के एक्स और जब इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स प्लस सी। अब y into x is equal to यहाँ पे आ जाएगा x ई की power minus k x plus e की power minus k x into c. तो ये हमारा आंसर आ गया है। अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व करेंगे। यहाँ पे हम इसे कंपेयर करेंगे इस जनरल फॉर्म के साथ, तो यहाँ पे आ जाएगा पी ऑफ एक्स हमारे पास p of x ये हमारे पास आ जाएगा टू वाई, टू आ जाएगा सॉरी, और हमारे पास आर ऑफ एक्स हमारे पास आ जाएगा फोर कॉस टू एक्स, ये हमारे पास आ गया। अब हमारे पास फार्मूला होता है y into x is equal to e की power, power minus h into integration e की power h r of x d x plus c, ये हमारे पास फार्मूला होता है। अब हम सबसे पहले एच की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। तो h, h is equal to p of x integration और d x, h is equal to, ये हम पी ऑफ एक्स की जगह हमारी वैल्यू थी टू, तो ये पुट कर देते हैं डी एक्स, तो h is equal to two x आ गया। अब हम इस फार्मूले में पुट कर देते हैं y इंटू एक्स ई की power minus two x integration e की power two x, r of x की हमारे पास वैल्यू थी फोर कॉस टू एक्स और प्लस सी, और y into x is equal to e की power minus two x into integration, ये फोर बाहर आ जाएगा तो अंदर आ जाएगा ई की power two x cos two x plus c, और इसको हम इक्वेशन वन का नाम दे देते हैं और इसको हम आई कह देते हैं। अब I is equal to यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा इंटीग्रेशन ई की power two x cos two x plus c, तो ये हम साथ में डी एक्स भी आ जाएगा। इसको हम इंटीग्रेशन बाय पार्ट सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पे आ जाएगा I is equal to, हम इस पे आईलेट जो रूल है उसके मुताबिक पहले आते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, फिर एक्सपोनेंशियल आते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा कॉस टू एक्स ई की power two x plus c, यहाँ पे ये सी नहीं आएगा, यहाँ पे साथ में डी एक्स आ जाएगा। अब हम इसे इंटीग्रेशन बाय पार्ट सॉल्व करते हैं, वो हमारे पास फार्मूला होता है। अब हम इसे इंटीग्रेशन बाय पार्ट सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा I is equal to, इसको सबसे पहले बाहर लेंगे cos two x integration of e की पावर टू एक्स आ जाएगा d x minus integration d over d x into cos two x आ जाएगा और साथ में आ जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ ई की power two x d x आ जाएगा। अब यहाँ पे आ जाएगा कॉस टू एक्स और ये आ जाएगा वन ओवर टू ई की पावर टू एक्स साथ में माइनस यहाँ पे कॉस टू एक्स का जो है वो आ जाएगा, इंटीग्रेशन आ जाएगी minus two sine two x साथ में आ जाएगी इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन का साइन भी आएगा, साथ में आ जाएगा वन ओवर टू ई की power two x d x is equal to cos two x और वन बाई टू ई की power two x minus यहाँ पे आ जाएगा साइन टू एक्स, ये दोनों आपस में कैंसिल हो चुके थे, ई की power two x d x, ये माइनस माइनस यहाँ पे प्लस हो जाएगा। अब यहाँ पे जाएगा is equal to cos two x e की power two x over two plus. अब हम इसे दोबारा इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स से सॉल्व करेंगे इस वाले पार्ट को, तो यहाँ पे आ जाएगा ये sine two x into e की power two x minus integration sine two x और इंटीग्रेशन ई की power two x d x आ जाएगा, यहाँ भी साथ में डी एक्स आएगा, तो ये आ जाएगा कॉस टू एक्स ई की power two x over two plus sine two x और यहाँ पे आएगा वन ओवर टू ई की पावर टू एक्स माइनस यहाँ पे डी ओवर डी एक्स होता है, डी ओवर डी एक्स होता है, तो ये आ जाएगा इंटीग्रेशन साइन का होता है कॉस टू एक्स और यहाँ पे साथ में आ जाएगा ई की पावर ये टू कॉस टू एक्स आ जाएगा और साथ में आ जाएगा वन ओवर टू ई की power two x d x आ जाएगा, ये टू टू से कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा कॉस टू एक्स ई की power two x over two और साथ में आ जाएगा plus sine two x e की power two x over two minus cos two x e की पावर, ये दोनों आपस में कैंसिल हो चुके थे, ई की power two x d x. तो ये हमारे पास वही आ गया है जो हमारा क्वेश्चन यहाँ पे हमने आई लिया था, ये सेम दोबारा यहाँ पे आ गया है, तो इसकी जगह हम आई लिखेंगे, तो यहाँ ये आई इस साइड आएगा, तो यहाँ पर बन जाएगा two I is equal to cos two x e की power two x over two plus sine two x e की पावर टू एक्स ओवर टू। अब हम यहाँ पे ई की पावर टू एक्स और टू को कॉमन ले लेते हैं, तो ये आ जाएगा हमारे पास ये two I is equal to one over two e की power two x cos two x plus sine two x. ये, ये अब इस साइड आ जाएगा, ये, ये जहाँ पे मल्टीप्लाई होगा इस साइड आके डिवाइड हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा I is equal to one by four e की power two x into cos two x plus sine two x. अब ये हमारे पास आई की वैल्यू आ गई है, अब हम इसे इक्वेशन वन में पुट कर देते हैं, तो ये हमारे पास आ जाएगा y of x is equal to, यहाँ पे था हमारे पास थी ये ई की power minus two x into ये फोर और साथ में आ जाएगा वन बाई फोर ई की power two x cos two x plus sine two x. अब ये इसके साथ कैंसिल हो गया और ये वाला जो है इसके साथ कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे आ जाएगा y into x is equal to यहाँ पे प्लस सी भी आएगा साथ में, तो ये बन जाएगा ई की cos two x plus sine two x plus c e की पावर माइनस टू एक्स। तो ये हमारे पास आ गया वाई ऑफ एक्स। अब हमारे पास ये इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम भी दी हुई थी, ये भी हमने पुट करनी है। तो इसमें हमारे पास दिया हुआ है y into one over four pi is equal to three, ये हमारे पास दिया हुआ है। इसमें y is equal to three है और x is equal to one over four pi है, तो ये हम इसमें पुट कर देंगे जनरल सोल्यूशन में। तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा three is equal to cos two x, cos two x की पावर क्या है वन बाई फोर पाई, ये साथ दोनों आपस में कैंसिल भी हो जाएंगे और साथ में आगे क्या है plus sine two into one by four pi, ये भी साथ में कैंसिल हो जाएंगे, यहाँ पे टू ही रह जाएगा, प्लस सी ई की power minus two into one by four pi ये आ जाएगा। अब ये कॉस नाइन्टी है यहाँ पे, तो ये ज़ीरो होता है, प्लस साइन नाइन्टी वन होता है, plus c e minus power minus two into one by four pi आ जाएगा। ये इस साइड आएगा तो माइनस हो जाएगा, इधर आ जाएगा two is equal to c e की power minus two into one by four pi आ जाएगा। अब हम सी की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो सी हमारे पास आ जाएगा is equal to two e की power pi by pi by two आ जाएगी, क्योंकि ये साथ में कैंसिल भी हो जाएंगे, तो ये उस साइड जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये हमारे पास सी की वैल्यू आ गई। अब हम इसे इधर इधर जनरल सोल्यूशन में इधर पुट कर देते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा y into x is equal to cos two x plus sine two x plus two e की power pi by two into e की पावर माइनस टू एक्स आ जाएगी। तो ये आ जाएगा y into x is equal to cos two x plus sine two x plus two e की power pi by two minus sorry pi by four pi by four minus x आ जाएगी। तो ये हमारा सोल्यूशन आ गया। ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन है जो हमने सॉल्व किया है। इसमें हमने पहले इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में लाया है, ये इस साइड आया तो ये माइनस हो गया है। अब हमने इसने कंपेयर किया जनरल फॉर्म के साथ, नहीं ये फिर भी नहीं बना था, इसे हमने इधर डिवाइड भी कर दिया एक्स के साथ ताकि ये स्टैंडर्ड फॉर्म में आ जाए। ये स्टैंडर्ड फॉर्म में अब आ गया है। अब इसने इसे कंपेयर कर दिया है जनरल इक्वेशन के साथ, तो यहाँ पे हमारे पास पी ऑफ एक्स की वैल्यू ये आ गई है ये minus two two over x आ गया है और are of x की हमारे पास ये वैल्यू आ गई एक्स स्क्वायर और इंटू पाई ई की पावर एक्स आ गई है। हमारे पास फार्मूला होता है y into x is equal to h की पावर ई की power minus h into integration e की power h r x d x plus c. ये हमारे पास फार्मूला होता है। हमने y of x is equal to हमने h की वैल्यू सबसे निकाली है पहले, h की वैल्यू क्या वैल्यू निकलती है इंटीग्रेशन p ऑफ x, तो ये होती है हमारे पास माइनस टू ओवर एक्स, ये हमने पुट की है तो ये हमारे पास आ गया माइनस टू लॉग एक्स आ गया। अब हमारे पास यहाँ पे हमने ये वैल्यू पुट कर दी है h की जगह, तो यहाँ पे आ गया y of x is equal to log x square, ये साथ में मल्टीप्लाई होगा तो लॉग की प्रॉपर्टी के तहत ये ऊपर चला गया, तो ये ये भी ऊपर चला गया इसकी पावर में, ये साथ में ऐसे ही आ गया है प्लस सी आ गए। अब y of x is equal to log x square बन गया इंटीग्रेशन, ये अब देखें ये लॉग के साथ ई कैंसिल हो गया तो यहाँ पे माइनस एक्स की पावर माइनस टू आ गया, या एक्स की पावर एक्स का स्क्वायर था ई की पावर एक्स, ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए, तो यहाँ पे y of x is equal to e की power log x square e की पावर एक्स रह गया है और साथ में डी एक्स प्लस सी रह गया। अब ये भी साथ में कैंसिल हो जाएगा लॉग और ई, तो ये y of x is equal to x square e की पावर एक्स प्लस सी आ जाएगा जब हम इसे इंटीग्रेट करेंगे, तो यहाँ पे आ जाएगा y of x is equal to x square into e की पावर एक्स प्लस सी। तो ये हमारा सोल्यूशन आ गया। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.